ये वीडियो निक्षय में एडहेरेंस सारांश दृश्य को समझने में आपकी सहायता करेगा। सबसे पहले आइए एडहेरेंस सारांश के महत्व को समझते हैं। एडहेरेंस सारांश दृश्य कर्मचारियों को सभी ऑन ट्रीटमेंट पेशेंट की वास्तविक समय एडहेरेंस जानकारी देखने में सक्षम बनाता है। ये दृश्य इसका सारांश प्रदान करता है। वर्तमान में विभिन्न डिजिटल एडहेरेंस प्रौद्योगिकियों 99 डॉट्स, MERM, VOT पर नामांकित मरीजों की संख्या, ट्रीटमेंट पर सभी रोगियों का औसत एडहेरेंस, ट्रीटमेंट पर सभी रोगियों का डिजिटल एडहेरेंस, उन मरीजों की संख्या के बारे में रियल टाइम अपडेट जिन्होंने दिन के लिए खुराक, डिजिटल प्लस मैनुअल की सूचना दी है और उन मरीजों की संख्या जिन्होंने अभी तक खुराक की रिपोर्ट नहीं की है। Adherence task list. अब आइए एडहेरेंस डैशबोर्ड और एडहेरेंस सारांश दृश्य के बीच के अंतर को समझते हैं। एडहेरेंस डैशबोर्ड मुख्य रूप से प्रशासनिक स्टाफ और निर्णय निर्माताओं यानी CTD, WHO, DTO आदि के लिए डिजाइन किया गया है, जबकि एडहेरेंस सारांश दृश्य ट्रीटमेंट समर्थकों, एसटीएस और टीबीएचवी जैसे फील्ड स्टाफ के लिए डिजाइन किया गया है। एडहेरेंस डैशबोर्ड विश्लेषणात्मक है और एडहेरेंस सारांश दृश्य कार्रवाई योग्य है। ये निक्षय पेज के भीतर मौजूद है। एडहेरेंस डैशबोर्ड को पीएचआई से लेकर राष्ट्रीय किसी भी स्तर पर एकत्रित किया जाता है, जबकि एडहेरेंस सारांश को पीएचआई, टीयू और जिला स्तर पर एकत्रित किया जाता है। एडहेरेंस डैशबोर्ड में डेटा T1 है, यानी सभी रिपोर्ट पिछले दिन तक अपडेट हैं, जबकि एडहेरेंस सारांश रियल टाइम अपडेट दिखाता है। एडहेरेंस डैशबोर्ड में उन सभी मरीजों का एडहेरेंस डेटा होता है जो ट्रीटमेंट पर हैं और साथ ही जिन्होंने अपना ट्रीटमेंट पूरा कर लिया है। एडहेरेंस सारांश ट्रीटमेंट पर मरीजों की एडहेरेंस रिपोर्ट प्रदर्शित करता है। अब देखते हैं कि निक्षय में एडहेरेंस सारांश दृश्य पर कैसे नेविगेट किया जाए। उसके लिए आपको पहले निक्षय वेब पेज पर प्रासंगिक क्रेडेंशियल्स के साथ लॉगिन करना होगा।
इस पेज पर बाएँ पैन में मौजूद एडहेरेंस सारांश विकल्प पर क्लिक करें। एक बार जब आप एडहेरेंस सारांश पर क्लिक करते हैं तो एडहेरेंस सारांश दृश्य प्रदर्शित होता है। एक हेल्प टेक्स्ट दिखाई देगा। ये एडहेरेंस सारांश दृश्य की सभी कार्यक्षमता की एक झलक देता है। सारांश दृश्य के उपयोग के बारे में अधिक जानने के लिए एक्सप्लोर बटन पर क्लिक करें। गाइडेड टूर को स्किप करने के लिए स्किप बटन पर क्लिक करें। स्क्रीन के नीचे दाईं ओर आपको एक प्रश्न चिन्ह वाला बटन मिलेगा। यदि आप फिर से ट्यूटोरियल देखना चाहते हैं तो बटन पर क्लिक करें। टॉप पर मरीजों की संख्या एक विशेष जिले में ऑन ट्रीटमेंट मरीजों की कुल संख्या को दर्शाती है। सारांश दृश्य आपको चुनने के लिए तीन फिल्टर प्रदान करता है। पहला ड्रॉप डाउन आपको मरीज के प्रकार का चयन करने की अनुमति देता है। अगला ड्रॉप डाउन रोग के प्रकार का चयन करता है। अगले ड्रॉप डाउन में आप एक विशिष्ट डिजिटल एडहेरेंस टेक्नोलॉजी पर सभी मरीजों या मरीजों के सबसेट का चयन कर सकते हैं। फिल्टर का चयन करने के बाद आप या तो फिल्टर रीसेट करना चुन सकते हैं या फिल्टर अप्लाई करने का चयन कर सकते हैं। अभी के लिए आइए फिल्टर अप्लाई करें। फिल्टर अप्लाई करने के बाद आप आवश्यक डेटा देख सकते हैं। एडहेरेंस टास्क लिस्ट उन मरीजों की संख्या प्रदर्शित करता है जो चार अलग-अलग श्रेणियों में सूचीबद्ध लगातार खुराक चूक चुके हैं। चौदह लंबित खुराक, आठ से चौदह लंबित खुराक, चार से सात लंबित खुराक और एक से तीन लंबित खुराक। शीर्ष पर स्थित बार लंबित खुराक वाले मरीजों का समग्र डेटा दिखाती है। यहाँ नीला रंग सात से अधिक असूचित खुराकों को दर्शाता है और पीला रंग सात से कम असूचित खुराकों को दर्शाता है। दाईं ओर का ग्राफ प्रत्येक एडहेरेंस तकनीक पर नामांकित मरीजों की कुल संख्या को प्रदर्शित करता है। यहाँ मरीजों की संख्या दर्शाती है कि ऑन ट्रीटमेंट मरीजों की कुल संख्या में से 2401 मरीजों को डिजिटल एडहेरेंस पर नामांकित किया गया है। यहाँ टेबल स्पष्ट रूप से प्रत्येक डिजिटल एडहेरेंस तकनीक के लिए मरीज संख्या को दर्शाती है।
अब यदि आप DAT पर सभी मरीजों का डेटा देखना चाहते हैं, बस एडहेरेंस तकनीक के लिए ड्रॉप डाउन से DAT के विकल्प का चयन करें और अप्लाई बटन पर क्लिक करें। अब आप DAT पर सभी मरीजों के लिए एडहेरेंस टास्क लिस्ट और DAT में नामांकित मरीजों की कुल संख्या देख सकते हैं। यहाँ टेबल MERM और 99 डॉट्स के लिए मरीज संख्या प्रदर्शित करता है। जब आप स्क्रीन को नीचे स्क्रॉल करते हैं तो आप वर्तमान दिन का डेटा देख सकते हैं। यहाँ ग्राफ उन सभी DAT मरीजों की संख्या प्रदर्शित करता है जिन्होंने आज एक खुराक की सूचना दी है। तालिका दिन के लिए रिपोर्ट की गई खुराक के प्रकार को दर्शाती है। यहाँ लंबित खुराक में रिपोर्ट न की गई खुराक और मैनुअल रूप से रिपोर्ट की गई छूटी हुई खुराक शामिल हैं। ऐसे मामलों में स्टाफ को लंबित खुराकों के लिए मरीजों के साथ फॉलो अप करने की आवश्यकता होती है। दाईं ओर ग्राफ चयनित कोहोर्ट अवधि की डिजिटल रूप से रिपोर्ट की गई और मैनुअल रूप से चिन्हित दोनों खुराकों का औसत एडहेरेंस प्रदर्शित करता है। डिजिटल एडहेरेंस ग्राफ DAT पर रोगियों की डिजिटल रूप से रिपोर्ट की गई खुराक को प्रदर्शित करता है। दाईं ओर आपको अधिक विवरण के लिए एक बटन मिलेगा। क्लिक करने पर आप एडहेरेंस डैशबोर्ड पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे। ये निक्षय में एडहेरेंस सारांश दृश्य को समझने की प्रक्रिया को पूरा करता है।